सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं Janta Junction. सारे नियम कायदे कानून आम लोगों के लिए बने हैं, जबकि बड़े बड़े पदाधिकारियों, नेताओं और उनके बच्चों के लिए नहीं। आपको बता दें कि लगातार नीतीश कुमार ये दावा करते हैं कि यहाँ शासन की सरकार है, वो ट्रिपल सी क्राइम करप्शन कम्युनलिज्म से कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। और हालिया दिनों में ऐसी खबरें आपने देखी होगी जहां पर एक पुल निर्माण विभाग के इंजीनियर के यहाँ छापा पड़ा था और वहां पर नोटों की बरामदगी हुई थी और बाकायदा कई लाख मिले थे और एक मशीन भी बुलाया गया था जिससे नोटों की गिनती हो रही थी और ये बाकायदा राष्ट्रीय सुर्खी बन गया। और उसके बाद ललन सिंह ने ट्वीट भी किया था और कहा था कि ये शासन की सरकार है, ये जंगल राज नहीं है। जब तमाम मुख्यमंत्री, उस वक्त के मुख्यमंत्री अधिकारियों से पैसे की उगाही करते थे, ये शासन की सरकार है और यहाँ भ्रष्टाचार करने वाले को नहीं बख्शा जाता है। मतलब साफ था कि कई दिनों के बाद एक अधिकारी के यहाँ छापा पड़ता है और फिर ललन सिंह ट्वीट कर देते हैं कि बिहार में शासन की सरकार है। लेकिन अब एक बड़ी खबर सामने आ रही है।
मैं अमृता कुमारी। कोविड में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और सबसे पहले मुझे हनुमान ऐप के बारे में Facebook के द्वारा पता चला था। मैंने हनुमान में कॉल सेंटर पे कॉल की, जाने के लिए एंबुलेंस वो भेज दे रहे थे। मैं जब भी कॉल सेंटर पे कॉल कर रही थी, मुझे मेडिसिन की ज़रूरत हो रही थी, मेडिसिन पहुंच जा रहा था। किसी तरह की टेस्ट करवाना होता था वो भी मेरे तक पहुंच जा रहे थे। हनुमान ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है। Thanks to Hanuman. And मैं सभी को ये कहना चाहती हूँ कि एक बार हनुमान ऐप को गूगल प्ले स्टोर पे जा कर के डाउनलोड करें, ये सभी के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है।
आपको बता दें कि बिहार में छोटे सरकार या दूसरी सरकार के नाम से जाने वाले जाने जाने वाले RCP Singh को लेकर एक बड़ी खबर है। उनके दामाद पर सात करोड़ के गबन का आरोप लगा है। बाकायदा आपको बता दें कि पटना जिला परिषद की निवर्तमान अध्यक्ष Anju Devi ने एक बड़ा आरोप लगाया है। आरसीपी सिंह के दामाद का नाम है सुहर्ष भगत, जो उस वक्त यानी एक साल पहले वो पटना के डीडीसी सह जिला परिषद के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी थे। और अब Anju Devi ने एक बड़ा आरोप लगाया है, खुलासा किया है कि जब 4 फरवरी यानी पिछले साल 4 फरवरी को सुहर्ष भगत ने बिना जिला परिषद के अध्यक्ष के होते हुए एक मीटिंग बुलाई और सवा सात करोड़ का जो परियोजना था उसको पास करवाया बिना जिला परिषद के अध्यक्ष की अनुमति के, और इस तरीके से उन तमाम जो बजट है उसके गबन का आरोप लगाया है। और वो कह रही है कि हमने इस मसले पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ पंचायती राज मंत्री और कई अधिकारियों को पत्र लिखा, लेकिन किसी तरह की कार्रवाई नहीं की गई। कहावत वही है कि जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। और इसके बाद अब एक बड़ी खबर यह आ रही है कि पटना जिला परिषद की निवर्तमान अध्यक्ष Anju Devi को बर्खास्त कर दिया गया है। आपको बता दें कि पंचायती राज विभाग की तरफ से Anju Devi को नोटिफिकेशन जारी किया गया था, नोटिस देने को कहा गया था। Anju Devi ने 16 अगस्त को बाकायदा जो है स्पष्टीकरण दिया भी था, लेकिन 17 अगस्त को एक बार फिर से मुख्य कार्यपालक अधिकारी और जिला परिषद अध्यक्ष जो मंजू देवी हैं उनके बीच बैठक हुई थी, हंगामा हुआ था। उसके बाद मंजू Anju Devi ने आरोप लगाया कि जो अधिकारी हैं वो काम करने नहीं दे रहे हैं, अड़ंगा लगा रहे हैं, क्योंकि वो जो है सुहर्ष भगत के खिलाफ कई बार शिकायत कर चुके हैं और इसलिए जो अधिकारी हैं वो उनको काम करने नहीं दे रहे हैं। वो हंगामे पर बैठ गई थी। उसके बाद पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने उनके बर्खास्ती का ऐलान कर दिया। हालांकि अभी तक जो है उनको लिखित रूप से इस बात की सूचना नहीं मिली है, इसलिए वो पद पर मौजूद हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि अखबार के माध्यम से मुझे पता चला है कि मुझे बर्खास्त कर दिया गया है और मुझे ये खामियाजा भुगतना पड़ा है, क्योंकि मैंने आरसीपी सिंह के दामाद सुहर्ष भगत पे आरोप लगाया था। उन्होंने सात साढ़े सात करोड़ का जो है घोटाले घोटाला किया है, गबन किया है और इसी की शिकायत करने पर मुझे खामियाजा मिला है। हम जो है मुख्यमंत्री से लेकर पंचायती राज मंत्री से लेकर कई आला अधिकारियों तक इसकी शिकायत कर चुके हैं। अब सवाल ये उठता है कि अगर Anju Devi जो पटना जिला परिषद के निवर्तमान अध्यक्ष हैं, जिनको हालांकि जो है बर्खास्त कर दिया गया, हालांकि वो दावा कर रहे हैं उनको चिट्ठी नहीं मिला है, उनके शिकायत पर आरसीपी सिंह के दामाद पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? और अगर कार्रवाई नहीं हुई तो शासन बाबू की सरकार पर सवाल उठाता है कि आप एक आध जो ऑफिसर है उसके यहाँ छापा मरवाते हैं, वो सुर्खी बनती है और फिर ये कहा जाता है आपके पार्टी के नेता कि बिहार में शासन की सरकार है। लेकिन जब एक निवर्त निवर्तमान जिला परिषद की अध्यक्ष ये आरोप लगाती हैं आरसीपी सिंह के दामाद पर कि उन्होंने साढ़े सात करोड़ का घोटाला किया है, गबन किया है, तो इसकी जांच होनी चाहिए। जांच होने के बाद यह स्पष्ट हो जाएगा कि वाकई में उन्होंने घोटाला किया या नहीं। लेकिन अगर जांच नहीं होता तो यह सरकार को कटघरे में खड़ा करता है और जो शासन की छवि है इस पर भी जो है सवाल निशान खड़ा होता है।